हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, ration card धारकों के लिए फिर से बड़ी खबर जारी हो चुकी है। मिलने वाला free ration अब बंद होने जा रहा है। दोस्तों, यह free ration kab tak milega इसके बारे में नया आदेश जारी किया गया है, जिसके बारे में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, free ration बंद होने के बाद फिर से आपको पैसे देकर ration लेना होगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि सरकार द्वारा गेहूं को बंद किया हुआ है, लेकिन क्या free ration बंद होने के बाद गेहूं मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसके बारे में भी हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको संपूर्ण जानकारी यहाँ पर देते हैं। आपसे हमारा निवेदन है कि वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण Ann yojana के अंतर्गत फ्री बंटने वाले ration card का अब अंतिम समय आ चुका है, यानी कि फ्री बंटने वाले ration का अब अंतिम समय आ चुका है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि केंद्र सरकार द्वारा सभी राज्यों में कोरोना महामारी के वक्त free ration देने की योजना सरकार द्वारा बनाई गई थी और दोस्तों free ration दिया भी गया था। अभी भी सरकार द्वारा free ration दिया जा रहा है, लेकिन कई बार सरकार ने इसकी अंतिम तिथि भी बढ़ाई है। आपको बताना चाहेंगे कि काफ़ी ऐसे लाभार्थी हैं जो free ration के ही आश्रित हैं, लेकिन ऐसे लाभार्थियों को अब बड़ा झटका लगने जा रहा है। केंद्र सरकार की तरफ से और राज्य सरकार की तरफ से गेहूं, चावल, चने, नमक, तेल इत्यादि वितरित किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, अब free ration की अंतिम जो समय है वह आ चुका है। सरकार की तरफ से फ्री दिए जाने वाले ration के समय सीमा को धीरे-धीरे बढ़ाकर सितंबर तक किया गया। वहीं उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा दिया जा रहा free ration भी समय सीमा लगभग अप्रैल से मई महीने के आसपास समाप्त हो रही थी। लेकिन दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रदेश में तुरंत में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी थी, यानी कि सरकार द्वारा चुनाव को देखते हुए फिर से अंतिम तिथि को बढ़ाया गया था। चुनाव को देखते हुए इसलिए सरकार ने यह प्लान किया कि अगर हम तुरंत में ही ration को बंद करते हैं तो इस पर चुनाव पर भारी असर पड़ सकता है। इसलिए प्रदेश, उत्तर प्रदेश की सरकार ने भी अंतिम समय को बढ़ाकर सितंबर माह तक ही कर दिया, यानी कि केंद्र सरकार की तरफ से और दोस्तों राज्य सरकार की तरफ से दिया जा रहा ration एक साथ बंद होने जा रहा है। free ration बंद होने के कारण दोस्तों यहाँ पर काफ़ी व्यक्तियों को झटका लगेगा और यह free ration सितंबर के बाद बंद हो जाएगा। यानी कि सितंबर अंतिम तिथि सरकार द्वारा रखी गई है कि सितंबर तक ही free ration वितरित किया जाएगा। हालांकि दोस्तों यहाँ पर एक और बड़ी खबर निकल कर आ रही है जो हम आपको बताएंगे। उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि free ration बंद होने के बाद सरकार की तरफ से तीन रुपये किलो चावल और दोस्तों दो रुपये किलो गेहूं, दो रुपये किलो गेहूं सरकार की तरफ से वितरित किया जाएगा। और साथ ही जो सरकार की तरफ से फ्री में ही तेल, चने, नमक इत्यादि दिया जा रहा था दोस्तों, वह नहीं दिया जाएगा। और साथ ही महीने में जैसे कि आपको पता है कि दो बार ration फ्री में ही दिया जाता है, लेकिन free ration बंद हो जाने के बाद सरकार की तरफ से एक महीने में केवल एक बार ही ration दिया जाएगा और वह भी आपको पैसे देकर ही दोस्तों खरीदना होगा। आपको बताना चाहेंगे कि एक और बड़ी खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए इसकी अंतिम तिथि को 2024 तक भी बढ़ा सकती है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि 2024 में लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं। तो दोस्तों लोकसभा चुनाव को देखते हुए भी सरकार द्वारा अंतिम तिथि को बढ़ाया जा सकता है। जो free ration है उसको दोस्तों 2024 तक भी वितरित किया जा सकता है। लेकिन इसके लिए दोस्तों सरकार द्वारा स्पष्ट नहीं किया गया है, कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है, जिससे दोस्तों आप समझ सके या फिर आप विश्वास कर सके कि या कि यह जो अंतिम तिथि है यह चौबीस दो हज़ार चौबीस तक ही बढ़ाई जाए। अभी तक दोस्तों इस पर कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है और नहीं अब तक कोई जानकारी मिली है, लेकिन जैसे ही कोई नोटिफिकेशन जारी किया जाता है या फिर कोई निर्देश जारी किया जाता है तो दोस्तों आपको तुरंत जानकारी दे दी जाएगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आपके सवालों का जवाब भी दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।